नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके official YouTube channel GURUji special classes में। मैं हूं निमाई साना, आपके समक्ष उपस्थित हूं psychology विषय वस्तु को लेकर। स्टूडेंट्स, आज की क्लास में हम डिस्कस करने वाले हैं आरंभिक पठन कौशल टॉपिक पर बेस्ड practice set 2 के बारे में। जैसे कि आप सब जानते हैं कि हम लास्ट क्लासेस के माध्यम से practice set 1 को सॉल्व कर चुके हैं, जिसके अंतर्गत लगभग 1 से लेकर 15 तक के सवालों को सॉल्व किया है और जाना है कि इस टॉपिक से रिलेटेड किस प्रकार के प्रश्न हमारे supertet exams में पूछे जाते हैं। आशा करता हूं कि जितने भी प्रश्न आपने सॉल्व किए वो सभी आप समझ पाए होंगे इजीली और आपको पता चल पाया होगा कि इस टॉपिक के अंतर्गत हमें किस तरीके से कंटेंट को कवर करना होता है और कंटेंट से रिलेटेड किस टाइप से प्रश्न बनते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास और जानते हैं आज की क्लास का पहला क्वेश्चन और इस practice set सीरीज का सिक्सटीन क्वेश्चन आपसे क्या कहता है। तो क्वेश्चन नंबर 16 में आपसे पूछा गया है स्टूडेंट्स कि मौन पठन के कितने तथा कौन-कौन से भेद होते हैं। ऑप्शन ए कहता है 2, ऑप्शन बी कहता है 3, ऑप्शन सी कहता है 4 और ऑप्शन डी कहता है 7। यानी कि स्टूडेंट्स थोड़ा सा टाइपिंग एरर है, यहाँ पर हो जाएगा मौन पठन के कितने भेद होते हैं। अगर कौन-कौन से भेद आपसे पूछ लिए गए हैं तो उसके ऑप्शंस भी आपके पास होने चाहिए, बट यहाँ पर आपसे ये नहीं पूछा गया, सिर्फ कितने भेद की बात की गई है। तो मौन पठन के कितने भेद होते हैं तो आपको बताने हैं कि मौन पठन कितने प्रकार के होते हैं। तो कंटेंट वाले पोर्शंस में मैंने आपको बताया है कि जो मौन पठन होते हैं वो दो प्रकार के होते हैं, एक होता है आपका द्रुत पठन और दूसरा होता है गंभीर पठन। तो इसलिए इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन बनता है ए। और अगर ये प्रश्न आपसे पूछा जाए कि मौन पठन के कितने तथा कौन-कौन से भेद हैं तो ऑप्शन में दो के साथ साथ आपको द्रुत और गंभीर पठन भी देखने को मिलेगा। यानी कुल मिलाकर आपका जो क्वेश्चन है उस सिक्सटीन क्वेश्चन, इसका राइट ऑप्शन बनता है ए। आशा करता हूं कि आप क्वेश्चन को समझ पाए हैं और इस क्वेश्चन के राइट ऑप्शन तक भी इजीली पहुंच पाए होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन सेवनटीन आपसे क्या कहता है। तो नेक्स्ट सेवनटीन क्वेश्चन आपसे कहता है स्टूडेंट्स कि किस प्रकार के पठन में थकान कम होती है क्योंकि इसमें वाद्य यंत्रों पर जोर नहीं पड़ता है, इस पठन में नेत्र तथा मस्तिष्क अधिक सक्रिय रहता है। यानी कि आपसे पूछा गया है कि किस प्रकार का पठन है जिसमें थकान कम होती है और वाद्य यंत्रों पर, यानी कि जो वाद्य यंत्र हैं, यानी कि जिससे आप बोलते हैं उस यंत्र पर जोर नहीं पड़ता है, इस पठन में नेत्र और मस्तिष्क अधिक सक्रिय होता है। तो ये आपको बताना है। ऑप्शन ए कहता है शांत पठन, ऑप्शन बी कहता है मंद पठन, ऑप्शन सी कहता है मौन पठन और ऑप्शन डी कहता है एकांत पठन। अब आप बताइए कि इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन आपके हिसाब से क्या हो सकता है कि ऐसा कौन सा पठन है जिसमें थकान कम होती है और वाद्य यंत्र पर, यानी कि जो जहां से आपकी आवाज़ निकलती है, साउंड आपका निकलता है, उस यंत्र पर जोर नहीं पड़ता और आपकी जो आइज़ है और जो माइंड है वो अधिक सक्रिय रहते हैं। तो आपने कंटेंट वाले पोर्शंस में देखा होगा कि शांत नाम का कोई पठन हमने नहीं पढ़ा है और ना ही मंद पठन होता है और ना ही एकांत पठन होता है। हमने जो पठन पढ़े हैं वो दो प्रकार के होते हैं, एक होता है सस्वर पठन और एक होता है मौन पठन।
सस्वर पठन यानी कि स्वरों के साथ जिस पठन को हम करते हैं उसे सस्वर पठन कहते हैं। और इसके भी दो पार्ट हमने पढ़े हैं, एक होता है आपका आदर्श पठन और दूसरा होता है अनुकरण पठन। लेकिन वहीं पर अगर हम मौन पठन की बात करें तो मौन पठन में क्या होता है कि आप आवाज़ नहीं निकालते, आप मन ही मन पढ़ते हैं, जिसमें आपके नेत्र और मस्तिष्क जो है वो एक्टिव होते हैं और इस वजह से आपकी वाक यंत्र पर जोर नहीं पड़ता। इसका मतलब आप जो है आपकी एनर्जी भी बहुत कम वेस्ट होती है। इसका मतलब आप लंबे समय तक अगर मौन पठन करते हैं तो आप ज़्यादा टाइम जो है पढ़ाई कर सकते हैं। बट यदि आप सस्वर पठन करते हैं, जैसे अभी मैं आपके सामने पठन कर रहा हूं, तो मैं मुश्किल से आपके सामने 30 से 35 मिनट या 40 मिनट तक ही बोल पाऊंगा। क्योंकि इस तरीके से जब हम नॉन स्टॉप पठन करते हैं तो हमारी जो एनर्जी है वो बहुत ज़्यादा वेस्ट हो जाती है और इसलिए हम बहुत जल्दी थक जाते हैं। तो आशा करता हूं कि आप क्वेश्चंस को समझ पाए हैं कि super tet exams में किस तरीके से प्रश्न आपके लिए एग्जामिनर टाइप कर सकते हैं यानी बना सकते हैं। तो इस क्वेश्चंस का राइट ऑप्शन आपका होता है मौन पठन। आई होप आप मेरी बातों को समझ पाए होंगे और इस क्वेश्चंस के राइट ऑप्शन तक भी ईजिली पहुंच पाए होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न आपसे क्या कहता है। तो नेक्स्ट प्रश्न क्वेश्चन नंबर 18 आपसे कहता है स्टूडेंट्स कि मौन पठन के दो गुणों का उल्लेख करें, यानी कि जो मौन पठन होते हैं इसके दो गुणों का उल्लेख करें, यानी कि कौन से दो गुण हैं। ऑप्शन ए कहता है बाधित नहीं होती है एवं एकाग्रता बनी रहती है। ऑप्शन बी कहता है चिंतन भंग नहीं होती है एवं अर्थ ग्रहण में सहायता मिलती है। ऑप्शन सी कहता है समय की बचत होती है एवं अधिगम में सहायक होती है। और ऑप्शन डी कहता है अध्यापन में मन लगता है एवं अधिगम प्रोत्साहित होती है। अब आपको बताना है कि जो आप मौन पठन पढ़ कर आए हैं इसके कौन से दो गुण हैं जो आपके हिसाब से सही है। तो इन चारों ऑप्शनों में आपको बेस्ट ऑप्शन छांटना है। यहाँ पर देखिए स्टूडेंट, जब हम मौन पठन करते हैं तो चिंतन भंग नहीं होती है। देखिए चिंतन तो भंग होती है, क्योंकि चिंतन भंग होगा, क्योंकि आप चिंतन नहीं करेंगे तभी आप अर्थों को समझ पाएंगे, अर्थ को ग्रहण कर पाएंगे, इसलिए ये ऑप्शन नहीं हो सकता। समय की बचत होती है एवं अधिगम में सहायक होती है, यानी कि समय की बचत, देखिए समय की बचत का कोई सेंस नहीं बैठता मौन पठन के अंतर्गत। जितना ही आपके सस्वर पठन है वैसा ही मौन पठन है, बट ये है कि यहाँ पर आपकी एनर्जी वेस्ट कम होती है, इसलिए आप लंबे समय तक पढ़ सकते हैं। तो यहाँ पर समय की बचत का कोई मतलब नहीं होता, स्पीड तो आपकी लगभग सेम ही होती है, चाहे आप सस्वर पठन करें या मौन पठन करें। तो यहाँ पर समय की बचत का कोई मतलब नहीं बनता, इसलिए सी ऑप्शन भी नहीं हो सकता। और फोर्थ ऑप्शन कहता है अध्यापन में मन लगता है एवं अधिगम प्रोत्साहित होता है। देखिए अध्यापन में यदि मन लगेगा तो आप मौन पठन कैसे करेंगे? मौन पठन हमेशा स्वयं से की जाती है, मन ही मन की जाती है, और अध्यापन में आपको बोलना पड़ता है, समझाना पड़ता है, इसलिए डी ऑप्शन भी नहीं हो सकता। बचा हुआ ऑप्शन आपका ए राइट हो जाता है कि मौन पठन के दो गुण ये है कि एक तो बाधित नहीं होती है और एकाग्रता बनी रहती है, मतलब आपको कोई टोकता नहीं। अगर आप गलत भी पढ़ रहे हैं या बहुत स्पीड में पढ़ रहे हैं तो आपको कोई टोकता नहीं है, क्योंकि वो आपकी स्वयं की स्पीड है और आप अपने अनुसार उसको कम या ज़्यादा कर सकते हैं, बट यहाँ पर कोई रोक टोक नहीं होगा और आपकी एकाग्रता बनी रहेगी, मतलब आपका ध्यान जो है वो उस पर ही बना रहेगा। इसलिए इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन बनता है ए। आशा करता हूँ कि आप भी क्वेश्चन के राइट ऑप्शन तक ईजिली पहुँच पाए होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट नाइनटीन क्वेश्चन आपसे क्या कहता है। तो क्वेश्चन नंबर 19 में आपसे पूछा गया स्टूडेंट्स कि डैश पठन में पठन भाव अनुकूल होना चाहिए तथा स्थानीय बोलियों का समावेश नहीं होना चाहिए। यानी कि डैश पठन, कौन सा पठन ऐसा है जिसमें पठन जो है वो भाव अनुकूल होना चाहिए, यानी भाव के अनुकूल होना चाहिए। ऑप्शन ए कहता है उच्चारण, ऑप्शन बी कहता है सुर, ऑप्शन सी कहता है सस्वर और ऑप्शन डी कहता है शब्द ग्रहण। अब आपको बताना है कि इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन क्या हो सकता है। देखिए उच्चारण पठन में पठन भाव अनुकूल होना चाहिए ज़रूरी नहीं है, क्योंकि पठन तो आप दो ही प्रकार के पढ़ते हैं, एक सस्वर पठन और एक मौन पठन। और सुर पठन भी आप नहीं पढ़ते और ना ही शब्द ग्रहण करते हैं, आप पठन जो करते हैं उसमें से अर्थ ग्रहण करते हैं, इसलिए डी ऑप्शन भी नहीं हो सकता, यानी कि इसका राइट ऑप्शन बनता है आपका सी। सस्वर पठन में जो पठन है वो भाव अनुकूल होना चाहिए, यानी कि जैसा भाव उसमें दिया गया है उसी भाव के अनुकूल आपका पठन होना चाहिए, तभी आपका जो पठन है वो सही माना जाएगा। और इसमें स्थानीय बोलियों का समावेश नहीं होता है, क्योंकि स्थानीय बोलियां जो है वो लिखित रूप में प्रयोग नहीं किए जाते, इसलिए इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन बनता है आपका सी, यानी सस्वर पठन। आई होप आप क्वेश्चंस को समझ पाए होंगे और इस क्वेश्चंस के राइट ऑप्शन तक भी इजीली पहुंच पाए होंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चंस पर आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी आपसे क्या कहता है। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी में आपसे पूछा गया स्टूडेंट्स कि शब्द तत्व पर आधारित कितनी विधियां प्रबलित है, यानी कि शब्द तत्व पर आधारित कितनी विधियां हैं ये आपसे पूछा गया। ऑप्शन ए कहता है दो विधियों का, ऑप्शन सी कहता है तीन विधियों का, ऑप्शन चार कहता है चार विधियों का और ऑप्शन फोर्थ कहता है पांच विधियों का। यानी कितनी विधियां प्रबलित है, यानी कितनी विधियों को प्रबलित किया गया है शब्द तत्व पर आधारित विधियों के अंतर्गत। तो स्टूडेंट्स पठन कौशल पर आधारित विधियां दो प्रकार की होती है, एक होता है शब्द तत्व पर आधारित विधि और एक होते हैं अर्थ ग्रहण पर आधारित विधि, जिसको हमने कंटेंट वाले पोर्शंस में पढ़ा है। और जो शब्द तत्व पर आधारित विधियां वो उनकी संख्या है तीन और अर्थ ग्रहण पर आधारित विधियों की संख्या है पाँच। तो यहाँ पर आपसे पूछा गया सिंपल क्वेश्चन कि शब्द तत्व पर आधारित कितनी विधियां प्रबलित है। तो शब्द तत्व पर आधारित तीन विधियां प्रबलित है, जिसमें नंबर एक होता है आपकी वर्णबोध विधि, नंबर दूसरा है ध्वनि साम्य विधि और नंबर तीसरा है स्वरोच्चारण विधि। तो इसलिए इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन बन जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी, यानी तीन विधियां। आई होप आप मेरी बातों को समझ पा रहे हैं और इस क्वेश्चन के राइट ऑप्शन तक भी ईजिली पहुंच पाए होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी आपसे क्या कहता है। तो क्वेश्चन नंबर 21 आपसे कहता है आरंभिक पठन कौशल के दो उद्देश्य बताइए, यानी कि जो आरंभिक पठन कौशल है इसके दो उद्देश्य आपको बताने हैं। ऑप्शन फर्स्ट कहता है ज्ञान प्राप्त कर ज्ञान का प्रयोग करना एवं अधिगम स्थानांतरण। ऑप्शन बी कहता है ज्ञान प्राप्त कर अध्ययन में लग जाना। ऑप्शन सी कहता है प्राप्त कर लेखन पद्धति में गुणात्मक सुधार लाना। यहाँ पर स्टूडेंट थोड़ा सा टाइपिंग एरर है, ये कर हो जाएगा। और फोर्थ ऑप्शन कहता है ज्ञान प्राप्त शिक्षण पद्धति में लग जाना। अब आपको बताना है कि जो आरंभिक पठन कौशल आपने पढ़े हैं इसके दो मुख्य उद्देश्य कौन-कौन से हैं। तो देखिए अगर आप देखेंगे कि ज्ञान प्राप्त कर अध्ययन में लग जाना, तो ये सही नहीं है कि आप ज्ञान प्राप्त करेंगे और अध्ययन में लग जाएंगे। ज्ञान प्राप्त कर लेखन पद्धति में गुणात्मक, यानी ज्ञान प्राप्त करके आप लेखन पद्धति में गुणात्मक सुधार लाएंगे। और ज्ञान प्राप्त शिक्षण पद्धति में, यानी ज्ञान प्राप्त करके ही आपको शिक्षण पद्धति में लग जाना ये भी नहीं है, क्योंकि ज्ञान आरंभिक पठन कौशल का मतलब होता है कि जब आप आरंभिक पठन कौशल करते हैं तो आप ज्ञान को सबसे पहले प्राप्त करिए, उसके बाद उसका प्रयोग करना सीखिए और इस तरीके से आप अधिगम स्थानांतरण यानी कि जो आपने लर्निंग सीखी है उस लर्निंग को दूसरों तक पहुंचाना। तो एज अ टीचर आप ये सभी चीज़ें जो सीख रहे हैं, जो चीज़ें आपने जीवन में सीखा है, वो आपका उद्देश्य है कि उस ज्ञान को आप बच्चों को ट्रांसफ़र करेंगे यानी स्थानांतरण करेंगे। इसलिए इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन बनता है आपका ए। आई होप आप मेरी बातों को समझ पा रहे हैं और इस क्वेश्चन के राइट ऑप्शन तक भी ईजिली पहुँच पाए होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे क्या कहता है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 22 आपसे कहता है स्टूडेंट्स कि बच्चों की पठन कुशलता का विकास करने में सर्वाधिक महत्वपूर्ण क्या है। यानी कि अगर आप बच्चों की पठन कुशलता का विकास करना चाहते हैं तो उसके लिए सबसे महत्वपूर्ण क्या है। ऑप्शन ए कहता है विभिन्न संदर्भों से जुड़ी सामग्री, ऑप्शन बी कहता है विभिन्न वर्गों का पाठ्यक्रम, ऑप्शन सी कहता है विभिन्न पाठ्यक्रमों का विषय वस्तु और ऑप्शन डी कहता है विभिन्न विषयों से जुड़ी सूचियाँ। अब आपको बताना है कि अगर आप पठन कौशल का विकास करना चाहते हैं बच्चों में तो उसके लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपके हिसाब से क्या हो सकता है, यानी इन चारों ऑप्शनों में आपके हिसाब से कौन सा ऑप्शन बेस्ट हो सकता है जो बच्चे के पठन कौशल को विकसित करे। तो देखिए ऑप्शन नंबर बी कहता है विभिन्न वर्गों का पाठ्यक्रम, यानी कि अलग अलग वर्गों में आप डिवाइड नहीं कर सकते क्योंकि यहाँ पर जाति धर्म के आधार पर आप एजुकेशन को बांटते नहीं हैं और ना ही बांट सकते हैं। सी ऑप्शन कहता है विभिन्न पाठ्यक्रमों का विशेष विषय वस्तु, यानी कि अलग अलग पाठ्यक्रमों की विषय वस्तु से आप बच्चों का पठन कुशलता का विकास नहीं कर सकते। और फोर्थ ऑप्शन कहता है विभिन्न विषयों से जुड़ी सूचियाँ। देखिए लिस्ट से आपका कोई मतलब नहीं होता, यहाँ पर विभिन्न संदर्भों से जुड़ी सामग्री यानी कि जिस संदर्भ में आप बात करना चाहते हैं उनसे रिलेटेड आप सामग्री को लेकर आइए और उसका पठन उसका पठन करवाइए बच्चों से, और जैसे आप बच्चों के द्वारा पठन करवाएंगे तो उनके पठन कौशलता का विकास होता जाएगा। तो इसीलिए अगर हम चारों ऑप्शनों में देखें तो बेस्ट ऑप्शन आपका बनता है ए, विभिन्न संदर्भों से जुड़ी सामग्री। आशा करता हूं कि आप क्वेश्चंस को समझ पाए होंगे और इस क्वेश्चंस के राइट ऑप्शन तक भी ईजिली पहुंच पाए होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 23 आपसे क्या कहता है। तो क्वेश्चन नंबर 23 आपसे कहता है स्टूडेंट्स कि किस प्रकार की पठन शैली में शिक्षक के आदर्श पठन का अनुकरण किया जाता है, यानी कि कौन से प्रकार की पठन शैली है जिसमें शिक्षक के आदर्श पठन शिक्षक के आदर्श पठन का अनुकरण किया जाता है। ऑप्शन ए कहता है अनुलेखन पठन, ऑप्शन बी कहता है अनुकरण पठन, ऑप्शन सी कहता है मौखिक पठन और ऑप्शन डी कहता है सस्वर पठन। तो अगर आप देखेंगे कि तो आपसे पूछा गया है कि कौन से प्रकार की पठन शैली है जिसमें शिक्षक आदर्श पठन करता है और बच्चे उसके पीछे पीछे अनुकरण करते हैं, तो उसको क्या कहा जाता है? अनुकूलन पठन। देखिए अनुले अनुलेखन पठन, देखिए इस प्रकार के पठन को आपने कहीं पर भी नहीं पढ़ा होगा। अनुकरण पठन आपने ज़रूर पढ़े होंगे, लेकिन मौखिक पठन भी आपने नहीं पढ़े। और फोर्थ ऑप्शन आपका है डी, सस्वर पठन। अब अनुकरण पठन और सस्वर पठन में से आपको बताना है कि इसका राइट ऑप्शन क्या हो सकता है। तो जब शिक्षक आदर्श पठन करते हैं और उसका अनुकरण बच्चे पीछे पीछे करते हैं तो उसको अनुकरण पठन कहते हैं, इसलिए इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन बनता है आपका बी। आई होप आप मेरी बातों को समझ पा रहे हैं और इस क्वेश्चन के राइट ऑप्शन तक भी ईजिली पहुंच पाए होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे क्या कहता है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन 24 आपसे कहता है स्टूडेंट्स की भाषाओं में डैश करने की क्षमता पूर्णतः विकसित होती है, यानी कि भाषाओं में डैश करने की क्षमता, यानी क्या करने की क्षमता पूर्णतः विकसित होती है, यानी कि पूर्ण रूप से, संपूर्ण रूप से विकसित होती है। ऑप्शन ए कहता है उच्चारण, ऑप्शन बी कहता है सुर, ऑप्शन सी कहता है संवाद और ऑप्शन डी कहता है संचार। अब आपको बताना है कि भाषाओं में डैश करने की क्षमता पूर्णतः विकसित होती है। तो क्या करने की क्षमता पूर्णतः विकसित होती है? तो भाषाओं में आप उच्चारण करने की क्षमता पूर्णतः विकसित होती है, तो ये बिल्कुल संकुचित अर्थ को दर्शाते हैं। ऑप्शन बी कहता है सुर, यानी कि भाषाओं में आप सुर करने की क्षमता, तो ये बिल्कुल नहीं हो सकता। और ऑप्शन सी कहता है संवाद और ऑप्शन डी कहता है संचार। तो देखिए संचार करने की क्षमता पूर्णतः विकसित नहीं हो पाती, बट भाषाओं में जो है आप संवाद करने की क्षमता पूर्णतः विकसित कर लेते हैं, क्योंकि ए और सी ऑप्शन में अगर हम देखें तो सी ऑप्शन ज़्यादा ही ब्रॉड है। उच्चारण और संवाद, संवाद के अंतर्गत आपका उच्चारण भी आ जाता है और ये जो भाषा है इसमें संवाद करने की क्षमता जो है वो पूर्णतः विकसित होती है। तो इसलिए इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन बन जाएगा आपका डी। आशा करता हूँ कि आप क्वेश्चंस को समझ पाए होंगे और इस क्वेश्चंस के राइट ऑप्शन तक भी इजीली पहुंच पाए होंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 25 आपसे क्या कहता है। तो क्वेश्चन नंबर 25 में आपसे पूछा गया स्टूडेंट्स की भाषा शिक्षण के लिए किनका सिद्धांत सर्वाधिक महत्वपूर्ण नहीं है, यानी कि भाषा शिक्षण के लिए यानी लैंग्वेज टीचिंग के लिए किनका सिद्धांत यानी कि किन्हों यानी किनका सिद्धांत सर्वाधिक महत्वपूर्ण नहीं है। यहाँ पर आपसे नहीं है पूछा गया स्टूडेंट्स। ऑप्शन ए कहता है वाइगोत्स्की का सिद्धांत, ऑप्शन बी कहता है पियाजे का सिद्धांत, ऑप्शन सी कहता है चॉम्स्की का सिद्धांत और ऑप्शन डी कहता है स्किनर का सिद्धांत। तो स्टूडेंट्स आप यूपीटेट और सीटेट में इन सभी साइकोलॉजिस्ट को डिटेल में पढ़ते हैं, क्योंकि स्पेशली वाइगोत्स्की का सिद्धांत भी सिलेबस में होता है, पियाजे का सिद्धांत भी होता है। और यहाँ पर जो एक टॉपिक आता है भाषा और विचार, उसके अंतर्गत हम चॉम्स्की और स्किनर को भी डिटेल में पढ़ते हैं। और भाषा और विचार टॉपिक के अंतर्गत हम लगभग पांच साइकोलॉजिस्ट को मुख्यतः पढ़ते हैं, जहां से हमारे यूपीटेट और सीटेट में प्रश्न बनते हैं। तो उसके अंतर्गत आपने जाना होगा कि भाषा शिक्षण के लिए अगर हम देखें तो इन चारों ऑप्शनों में वाइगोत्स्की का सिद्धांत जो है वो इंपॉर्टेंट है, पियाजे का सिद्धांत भी भाषा शिक्षण के अंतर्गत इंपॉर्टेंट है और चॉम्स्की तो मेन है इसमें, क्योंकि इन्होंने एलएडी दिया था, लैंग्वेज एक्विजिशन डिवाइस दिए थे, तो इसलिए ये भी मुख्य है। बट यहाँ पर जो सभी साइकोलॉजिस्ट ने जिनकी आलोचना की है वो की है स्किनर के सिद्धांत की, इसीलिए इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन बनता है आपका डी, कि भाषा शिक्षण के लिए किनका सिद्धांत सर्वाधिक महत्वपूर्ण नहीं है। तो नहीं है अगर आपसे पूछा गया है तो स्किनर का सिद्धांत हो जाएगा। आशा करता हूं कि आप मेरी बातों को समझ पा रहे हैं और इस क्वेश्चन के राइट ऑप्शन तक भी इजीली पहुंच पाए होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन 26 आपसे क्या कहता है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 26 में आपसे पूछा गया स्टूडेंट्स कि बोलना और सुनना, पढ़ना और लिखना सभी सामान्य कौशल है और इनमें बच्चों की दक्षता स्कूल में उनकी डैश को प्रभावित करती है, यानी कि इसमें बच्चों की जो दक्षता है स्कूल में उनकी डैश को प्रभावित करती है, यानी कि डैश के प्लेस पर कौन सा ऑप्शन बेस्ट होगा। ऑप्शन ए कहता है अधिगम, ऑप्शन बी कहता है सफलता, ऑप्शन सी कहता है अक्षर ज्ञान और ऑप्शन डी कहता है अर्थ ग्रहण। अब आपको बताना है कि बोलना और सुनना, पढ़ना और लिखना सभी सामान्य कौशल है और उनमें बच्चों की दक्षता यानी बच्चों की जो काबिलियत है वो स्कूल में उनकी डैश को प्रभावित करती है, तो उनके अधिगम को प्रभावित करती है, सफलता को प्रभावित करती है, अक्षर ज्ञान को प्रभावित करती है या अर्थ ग्रहण को। बताइए इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन आपके हिसाब से क्या हो सकता है। देखिए अर्थ ग्रहण जो आप करते हैं स्टूडेंट्स, ये भी आपके भाषा से रिलेटेड ही कौशल है और ये आप पठन के दौरान करते हैं। अक्षर ज्ञान भी आप इसके अंतर्गत करते हैं और इन सभी चीज़ों को जब आप सीखते हैं तो आप अधिगम करते हैं और ये सभी डिपेंड करते हैं आपकी सफलता पर। जितना ज़्यादा आप सीखते हैं, जितना ज़्यादा आप अधिगम करते हैं, उतना ही आप सफल होते हैं। तो इसलिए इस डैश के प्लेस पर आ जाता है आपका बी ऑप्शन कि बोलना और सुनना, पढ़ना लिखना सामान्य कौशल तो है और उनमें बच्चों की जो दक्षता है वो स्कूल में उनकी सफलता को प्रभावित करती है कि बच्चे कितने सफल हुए हैं, यानी कि इन्होंने इस स्किल पर कितने काम किए हैं। तो इसलिए इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन बनता है बी। आशा करता हूं कि आप क्वेश्चंस को समझ पा रहे हैं और इस क्वेश्चंस के राइट ऑप्शन तक भी इजीली पहुंच पाए होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न आपसे क्या कहता है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 27 आपसे कहता है स्टूडेंट्स कि भाषा विकास के अंग में निम्नलिखित में कौन नहीं, यानी कि भाषा विकास यानी लैंग्वेज डेवलपमेंट के अंग में कौन नहीं है। ऑप्शन ए कहता है अक्षर ज्ञान, ऑप्शन बी कहता है सुनकर भाषा को समझना, ऑप्शन सी कहता है ध्वनि द्वारा भाषा उत्पन्न करना और ऑप्शन डी कहता है भ्रमण के माध्यम से ज्ञान विकसित करना। अब आपसे पूछा गया कि भाषा विकास के अंग में निम्नलिखित में कौन नहीं है, यानी कि कौन सा अंग भाषा विकास में नहीं हो सकता। तो देखिए जब आप भाषा विकास करते हैं तो आप अक्षर ज्ञान भी करते हैं, क्योंकि जब आपको अक्षरों का ज्ञान होगा तभी आपके लैंग्वेज डेवलप हो पाएंगे। दूसरा पॉइंट आपका है सुनकर भाषा को समझना, यानी कि जब आप भाषाई विकास करते हैं तो उसके भाषाई कौशल के अंतर्गत सबसे पहले आप सुनना, यानी कि सुनते हैं, उसको समझते हैं, उसके बाद उसके आधार पर आप बोलते हैं। तो सुनकर भाषा को समझना ये भी भाषा विकास के अंग में आएगा। और तीसरा ऑप्शन कहता है आपसे स्टूडेंट्स की ध्वनि द्वारा भाषा उत्पन्न करना, यानी कि जब भी आप किसी भाषा को बोलते हैं तो आप ध्वनि के द्वारा ही भाषा को उत्पन्न करते हैं। तो तीनों ही पोर्शन्स आपके होंगे, लेकिन फोर्थ ऑप्शन कहता है भ्रमण के माध्यम से ज्ञान विकसित करना, तो ये भाषा विकास से रिलेटेड नहीं है, ये अलग चीज़ें हैं। आप भ्रमण के माध्यम से जो है अपने ज्ञान को विकसित कर सकते हैं, यानी अधिगम कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पर भाषा विकास का कोई पार्ट ये नहीं है, इसलिए इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन बनता है आपका डी।
आई होप आप मेरी बातों को समझ पा रहे हैं और इस क्वेश्चन के राइट ऑप्शन तक भी इजीली पहुंच पाए होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर 28 आपसे क्या कहता है। तो क्वेश्चन नंबर 28 आपसे कहता है कि अर्थ ग्रहण पर आधारित संपर्क विधि का प्रचार किसने किया था, यानी कि जो अर्थ ग्रहण पर आधारित विधि है जिसके अंतर्गत संपर्क विधि आपने पढ़े होंगे, इसका प्रचार किसने किया था, यानी कि इसको यानी कि इसके जनक कौन है, इसका प्रचार प्रसार किसने किया था। ऑप्शन ए कहता है पॉल फेरो, ऑप्शन बी कहता है मॉन्टेसरी, ऑप्शन सी कहता है पावलोव और ऑप्शन डी कहता है स्किनर। अब आपको बताना है स्टूडेंट्स कि अर्थ ग्रहण पर आधारित विधियों के अंतर्गत हम पांच विधियों को पढ़ते हैं। एक पढ़ते हैं देखो और कहो विधि, दूसरा होता है आपका वाक्य विधि, तीसरा होता है कहानी विधि, चौथा होता है अनुकरण विधि और पांचवा है संपर्क विधि। और संपर्क विधि का जो प्रचार प्रसार किया था वो मॉन्टेसरी ने किया था, इसलिए इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन बनता है आपका बी, यानी अर्थ ग्रहण पर आधारित संपर्क विधि का प्रचार किया आपके मॉन्टेसरी ने। आशा करता हूं कि आप मेरी बातों को समझ पा रहे हैं और इस क्वेश्चन के राइट ऑप्शन तक भी इजीली पहुंच पाए होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे क्या कहता है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर 29 आपसे कहता है स्टूडेंट्स की स्वरोच्चारण विधि क्या है, यानी कि स्वरोच्चारण आप शब्द से समझ पा रहे हैं कि स्वरों का उच्चारण करने का जो मेथड होता है, यानी कि स्वरों के उच्चारण करने की जो विधि है वो क्या है। ऑप्शन ए कहता है अक्षरों एवं शब्दों को मौखिक रूप से पढ़ाया जाता है, ऑप्शन बी कहता है अक्षरों एवं शब्दों को लिखाया जाता है, ऑप्शन सी कहता है अक्षर एवं शब्दों को उच्चारण सहित पढ़ाया जाता है और ऑप्शन डी कहता है भ्रमण द्वारा अक्षरों और शब्दों को सिखाया जाता है। अब आपको बताना है कि स्वरोच्चारण विधि क्या है, यानी कि इन चारों ऑप्शनों में आपके हिसाब से स्वरोच्चारण विधि क्या है ये आपको बताना है। तो अगर हम बात करें स्वरोच्चारण यानी स्वरों का उच्चारण करना, तो अक्षर एवं शब्दों को मौखिक रूप से पढ़ाया जाता है, तो मौखिक रूप से तो पढ़ाया जाता है बट ये स्वरोच्चारण विधि नहीं है। अक्षरों एवं शब्दों को लिखाया जाता है यानी कि लिखाया जाता है तो नहीं हो सकता। ऑप्शन सी कहता है अक्षरों एवं शब्दों को उच्चारण सहित पढ़ाया जाता है और ऑप्शन डी कहता है भ्रमण द्वारा अक्षरों और शब्दों को सिखाया जाता है, तो ये भी ज़रूरी नहीं है। और अगर हम ए और सी में देखें तो बेस्ट ऑप्शन आपका सी है, क्योंकि क्वेश्चन में आपसे पूछा गया स्वरों उच्चारण यानी कि स्वरों का उच्चारण करना, और स्वरों का उच्चारण जो है वो अक्षर एवं शब्दों को स्वरों के उच्चारण सहित जब आप पढ़ाते हैं तो उसको स्वरोच्चारण विधि कहते हैं। इसलिए इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन बनता है आपका सी। आई होप आप मेरी बातों को समझ पा रहे हैं और इस क्वेश्चन के राइट ऑप्शन तक भी इजीली पहुंच पाए होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, और इस practice set का ये लास्ट प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है। क्वेश्चन नंबर थर्टी आपसे पूछा गया है कि अर्थ ग्रहण की किस विधि को देखो और कहो विधि कहा जाता है, यानी कि अर्थ ग्रहण की किस विधि को, यानी अर्थ ग्रहण की कौन सी विधि है जिसको देखो और कहो विधि कहा जाता है। देखिए अर्थ ग्रहण पर आधारित जो विधियां हैं उनकी संख्या पांच आपने पढ़ी है। देखो और कहो विधि, दूसरा होता है वाक्य विधि, तीसरा होता है कहानी विधि, चौथा है अनुकरण विधि और पांचवा है आपका संपर्क विधि। अब आपको बताना है कि अर्थ ग्रहण की किस विधि को देखो और कहो विधि कहा जाता है। ऑप्शन फर्स्ट कहता है अनुग्रहण विधि, ऑप्शन बी कहता है अनुसरण विधि, ऑप्शन सी कहता है अनुगमन विधि और ऑप्शन डी कहता है अधिगम विधि।
अब आपको बताना है कि अर्थ ग्रहण की किस विधि को देखो और कहो विधि कहा जाता है। यहाँ पर स्टूडेंट थोड़ा सा टाइपिंग एरर है, ऑप्शन बी में अनुसरण नहीं आएगा, यह अनुकरण हो जाएगा। तो यहाँ पर आपको बताना है कि अर्थ ग्रहण की किस विधि को देखो और कहो विधि कहा जाता है। क्या अनुकरण विधि को, अनुग्रहण विधि को कहा जाता है या अनुकरण विधि को कहा जाता है, अनुगमन विधि को या फिर अधिगम विधि को। तो स्टूडेंट्स कंटेंट वाले पोर्शंस में हमने इसको डिटेल में पढ़ा है। अर्थ ग्रहण पर आधारित जो पांच विधि है उसके अंतर्गत जो अनुग्रहण विधि है उसको हम कहते हैं कि यह विधि देखो और कहो विधि का दूसरा स्वरूप है। तो इसलिए अगर देखो और कहो विधि को ही हम कहें तो इसको एक और नाम से जानते हैं और वो नाम है अनुकरण विधि। इसलिए इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन बनता है आपका बी। आई होप आप मेरी बातों को समझ पा रहे हैं और इस क्वेश्चन के राइट ऑप्शन तक भी इजीली पहुंच पाए होंगे। तो स्टूडेंट्स आपने देखा कि इस टॉपिक पर बेस्ड यानी आरंभिक पठन कौशल टॉपिक पर बेस्ड किस प्रकार के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके सामने मैं लेकर आया हूं। आशा करता हूं कि ये सभी प्रश्न आप इजीली समझ पाए होंगे और सभी प्रश्नों के राइट ऑप्शन तक आप इजीली पहुंच पाए होंगे। लेकिन अगर फिर भी कोई डाउट्स बनते हैं आपको इन प्रश्नों में तो आप कमेंट सेक्शन में जाकर कमेंट करके पूछ सकते हैं। मैं कोशिश करूंगा कि आपके डाउट्स को क्लियर करूं। आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको ये क्लास अच्छी लगी हो तो इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि इसी तरीके के बेनिफिशियल वीडियो जब भी मैं आपके लिए बनाऊँ तो आपको टाइम टू टाइम नोटिफिकेशन मिलते रहें। धन्यवाद। जय हिंद।